किसी भी डिश को यमी और डिलीशियस बनाने के लिए आपको कुकिंग का शौक़ और पैशन होना बहुत ज़रूरी है। उसके साथ साथ आपके पास एक बहुत अच्छी रेसिपी होनी चाहिए। तो आज एक ऐसी ही रेसिपी लेके आई हूँ मैं आपके लिए mughlai chicken की। दो तरीक़ों से मैंने इसको बनाना सिखाया है, आप पूरी रेसिपी देखिएगा। सबसे पहले आप रेसिपी के लिए इंग्रेडिएंट्स देख लें। mughlai chicken बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए जी वन टीस्पून सॉल्ट या हस्ब ज़ायका आप ले सकते हैं। हाफ़ टी स्पून आपको ब्लैक पेपर चाहिए। उसके बाद आपको मिन्स्ड सूखा धनिया चाहिए है वन टेबल स्पून। उसके अलावा आपको चाहिए है ज़ीरा पाउडर, इसको मैंने जो है वो क्रश किया हुआ है हल्का सा। वन टेबल स्पून आपको ये भी चाहिए। उसके साथ आपको चाहिए बादाम, बादाम भी आपके भिगोए हुए होने चाहिए, उसका छिलका उतरा हुआ हो। टू टेबल स्पून आपको कैश्यूज़ चाहिए हैं। उसके साथ आपको चाहिए है जी यहाँ पे कोकोनट पाउडर, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। टू टेबल स्पून अदरक चाहिए। उसके बाद हमें चाहिए है नटमग यानी कि जायफल, और यहाँ पे मेरे पास होममेड क्रीम है almost three to four tablespoon, और मेरे पास वन कप यहाँ पे है योगर्ट। दो से तीन हरी मिर्चें चाहिए हैं। उसके साथ हमें चाहिए है जी एक बड़ा प्याज, कोई भी नॉर्मल साइज़ का आप ले लें। उसके साथ हमें चाहिए जिंजर, वो भी एक पीस चाहिए उसका। उसके साथ ज़्यादा सा धनिया आपने ले लेना है। और इन सारी चीज़ों को, स्पाइसेस को, दही को, क्रीम को, प्याज को, हर चीज़ को आपने एक ग्राइंडर मिक्सचर में डाल लेना है और मिक्सचर में इसको क्या कर लेना है जी मिन्स। सारा मिक्सचर आपका मिन्स हो जाएगा, आपका बड़ा ही मज़ेदार सी एक ग्रेवी वैसे पहले से ही बन के तैयार हो जाएगी। कोई आपको फैंसी काम नहीं करना पड़ेगा, पहले भूनो फिर ये करो ये करो। ये बहुत ईजी और बहुत ही मज़ेदार और क्विक सी रेसिपी है। आप इसको मिन्स करेंगे, मैं इसको मिन्स करने के लिए रख रही हूँ। उसके बाद यहाँ पर मेरे पास वन के जी बोनलेस chicken है। आप इसके पीसेस देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं हैं और बहुत ज़्यादा बड़े भी नहीं हैं। आपने नॉर्मल साइज़ के जो है वो कढ़ाई साइज़ के जो होते हैं, आपने वो वाले chicken के पीसेस लेने हैं और अपना सारा मिक्सचर जिसको आपने मिन्स किया हुआ है उसको इसके अंदर डाल के मैरिनेट करके रख देना है ऑलमोस्ट वन आवर के लिए, जब भी आपने बनाना होगा। उसके बाद chicken को मैं दो तरीके से बनाने वाली हूँ। एक बनाने वाली हूँ जी ओवन में, उसकी सेटिंग मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ क्योंकि मुझे बहुत से डीएम्स आते हैं कि आप अपनी सेटिंग शेयर करें कि आप अपने ओवन की कौन सी सेटिंग जो है वो यूज़ करती हैं। तो आप ये देख सकते हैं टेम्परेचर, आपको कितनी टाइमिंग देनी है, कितने रॉड्स ऑन करने हैं। उसके बाद आपको एक ग्रिल लेनी है, उसके ऊपर आपको इस तरह से पेपर लगा दें और पेपर के बाद आपने जो है वो पार्चमेंट पेपर यूज़ कर लें या फॉइल पेपर यूज़ कर लें, that's up to you. ज़्यादा सा बटर ऐड कर दें और बटर ऐड करने के बाद अपने chicken के पीसेस रख दें। मैं half of the chicken pieces जो हैं वो इस तरह से आपको माइक्रोवेव ओवन में ग्रिल करके दिखा रही हूँ। उसके अलावा जिन लोगों के पास ये अवेलेबल नहीं होगा उन लोगों के लिए मैं फ्राइंग पैन में भी बना के दिखा दूँगी, तो वो नेक्स्ट स्टेप में है, आप वीडियो को जो है वो जारी रखें। इसके बाद जी ये देखिए मैं अपने प्री हीटेड ओवन के अंदर अपना chicken रख रही हूँ और उसका टाइमर मैं लगा रही हूँ तकरीबन ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव मिनट्स। ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव मिनट्स में ये हो जाएगा परफेक्टली, लेकिन मोस्ट ऑफ़ the time बहुत से ऐसे ओवन होते हैं कि उसमें नहीं भी होता। तो आपको क्या करना है कि पहले सबसे घबराना नहीं है, क्या करना है कि सिर्फ़ और सिर्फ तीस मिनट लगा लें और इस तरीके से आपने दरमियान में अपने Chicken को चेंज कर देना है ताकि ये जले ना। इस तरह से आपका Chicken जो है ऑलमोस्ट 25 से 30 मिनट में बेक हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये बहुत टेंडर बनता है, बड़े मज़ेदार बनता है, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। अब ओवन वाला भी प्रोसीजर जो है वो आप देख लें। इस तरह से आपने पैन के अंदर बटर ऐड करना है और अपना सारा Chicken ऐड कर देना है और उसकी साइड्स को भी चेंज करते रहना है। और आप ये सारा प्रोसीजर देखें, फिर हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। पैन वाला भी बहुत मज़े का और बहुत ज़्यादा टेंडर बनता है। दोनों साइड से उसको चेंज करते रहें ताकि ये नीचे से जले ना। जब इस तरह से कलर आ जाएगा आपका तो आपने इसको उतार लेना है। उसके बाद एक कढ़ाई के अंदर डालना है टू से थ्री टेबल स्पून ऑफ बटर और बटर के बाद आपने जो मैरिनेशन प्रिपेयर की थी जो कि आपकी लेफ़्ट ओवर है उसको ऐड कर देना उसके अंदर और बहुत मीडियम सी या लो फ्लेम के ऊपर जो है ना इसको कुक करना है कवर करके। ये इस तरह से अपना पानी छोड़ेगा, प्याज भी इसमें है, सब चीज़ें हैं तो पानी छोड़ेगा। उसके बाद ये थोड़ी देर बाद कुक होना शुरू हो जाएगा। तो आपने इसको लो फ्लेम के ऊपर कुक करना है। बीच में अगर आपको ये लगे कि आपकी जो ग्रेवी है उसका वो जल रही है या कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो आप उसके अंदर जो है वो थोड़ा दूध ऐड कर सकते हैं। दूध ऐड करेंगे तो उसका फ्लेवर बिल्कुल टेस्ट चेंज नहीं होगा। यहाँ पे मेरी ग्रेवी जो थी ऑलमोस्ट प्रिपेयर हो गई थी और मैंने अपना सारा Chicken जो है उसमें ऐड कर दिया था जो मैंने ओवन में बनाया था और पैन वाला भी। और उसके बाद मैंने इसको थोड़ा सा मिक्स किया और मिक्स करने के बाद मैंने ग्रेवी को बहुत ज़्यादा जो है ना वो जूसी नहीं रखा, मैंने इसको बिल्कुल ग्रेवी ग्रेवी फॉर्म में बना लिया। तो इसको मैंने थोड़ा सा मज़ीद और पकाया बिल्कुल लो फ्लेम के ऊपर ताकि ये सारा जो है ना इसका टेस्ट भी डेवलप हो जाए हमारे Chicken के साथ। एंड then after that ये बहुत ही ज़्यादा मज़े की और यूनिक रेसिपी है। आप लोगों को पहले ये कभी किसी ने बनानी इस तरीके से नहीं सिखाई होगी। सो होप सो सो कि आप लोगों को ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। होप सो कि आपको मेरी ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी, थोड़ी सी डिफरेंट भी लगी होगी। अगर इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं और मुझे वहाँ पे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। उसके अलावा कमेंट में भी पूछ सकते हैं। लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Thanks for watching.